नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका MCX sure gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे हम बैंक निफ्टी के मूवमेंट के बारे में। प्रीवियसली हमने बैंक निफ्टी का एक वीडियो डाला था जिसमें हमने एनालिसिस की रिपोर्ट बताई थी कि क्या रहने वाला है इस वीक बैंक निफ्टी का, जिसमें हमने कुछ लेवल्स बताए थे। वो लेवल्स थे कि 420 के नीचे यानी कि थ्री चार सौ बीस का एक स्टॉप लॉस हमने दिया था और थ्री हंड्रेड समथिंग के कुछ लेवल्स बताए थे जिन पे हम सेल कर सकते हैं और कुछ बाई के लेवल्स भी बताए थे। तो वीडियो में हमने ये भी बताया था कि जो लाइंस मैंने अभी ड्रॉ की हुई हैं आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये लाइंस के बारे में मैंने ये बताया था कि ये लाइंस मार्केट की बनाई गई सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लाइंस हैं और इन इन लाइंस के ऊपर या नीचे जाने पर मार्केट अच्छा खासा मूव एक साइड को देता है। और उसी में आप देख सकते हैं कि जो लेवल मैंने बताया था उस लेवल के नीचे जब मार्केट गई तो उसने वही लेवल टच किया जो लेवल हमने पिछले वीडियोस में बताया था कि ट्वेंटी ज़ीरो ट्वेंटी के आसपास, ट्वेंटी टू ज़ीरो ट्वेंटी के आसपास का लेवल्स यहाँ पे मिल सकता है। तो उसी लेवल को टच करके मार्केट फिर ऊपर गई और फिर आज जो ओपनिंग हुई वो उस लेवल के यानी कि जो लेवल था सपोर्ट का वो तोड़ के उसके नीचे मार्केट खुली है और उसके बाद आप देख सकते हैं अच्छा खासा डाउनफॉल यहाँ पर इसने दे दिया है। अब आगे की रणनीति की बात करेंगे दोस्तों, अभी तक जो डाउनफॉल मार्केट को देना था वो ऑलमोस्ट मार्केट कंप्लीट कर चुकी है। अभी 215 के लेवल पे अच्छा खासा यहाँ पर इसने एक रेजिस्टेंस बनाया है और इस लेवल के ऊपर जब मार्केट रहेगी तो मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा हैं और आगे के जो लेवल्स रहेंगे दोस्तों वो आपके इक्कीस आठ सौ और बाईस दो सौ के आसपास के लेवल्स मार्केट दोबारा से पकड़ सकती है। एक या एक और थ्योरी जो होती है हमारी जिसको हम गैप फिलिंग कहते हैं, एक गैप फिलिंग कर सकती है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि ये जो गैप जो आज मार्केट ने बनाया है कल की क्लोजिंग और आज की ओपनिंग के बाद जो गैप यहाँ पर दिख रहा है तो वो गैप फिलिंग करने के लिए मार्केट आ सकती है ऊपर। और वैसे भी अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पर पहले भी मार्केट ने दिखाया है। मैं आपको एक बार चार्ट को पीछे करके दिखा देता हूँ, आपको वहाँ से थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। ये देखिए इस लेवल पे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो 25 जून से लेके जो 30 जून के बीच का चार्ट है वहाँ पर ना मार्केट काफ़ी ज़्यादा बार यहाँ इस प्राइस पे आके रुकी है और इस प्राइस के ऊपर अच्छा खासा आप एक एक कैंडल आप देख सकते हैं। देखिए जैसे मैं आपको दिखा दूं, ये वाली जो कैंडल है देखिए आप कितनी बड़ी बुलिश कैंडल बनी है। उसके बाद अगली कैंडल यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बुलिश कैंडल बनी है। तो यहाँ से इसको एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिलता है, इस लेवल से एक रेजिस्टेंस वैल्यू यहाँ पर मिल जाती है। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे कि उसके बाद जब एक जून के बाद यहाँ से रेजिस्टेंस लेकर मार्केट ऊपर उठी तो फिर उठती चली गई और कहीं भी नहीं रुकी। तो ये जो लेवल है काफ़ी क्रूशियल लेवल है, इसलिए हम इस लेवल पे आपको बाय करने की सलाह दे रहे हैं।
सलाह ये रहेगी दोस्तों इक्कीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर छिहत्तर, यानी कि आज तो ऑलमोस्ट मार्केट ख़त्म हो, हो चुकी है, तो अभी तो ट्रेड करके कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि कल की गैप अप का गैप डाउन ओपनिंग का कुछ पता नहीं होता, ठीक है। तो लेवल क्या रहेंगे वो दोस्तों मैं बता देता हूँ। अगर इक्कीस चार सौ के ऊपर मार्केट ओपन होती है तो हम बाई की पोजीशन बनाएंगे। इक्कीस आठ सौ और बाईस हज़ार दो सौ के आसपास के लेवल्स मार्केट वापस जो है पकड़ सकती है। ये गैप फिलिंग करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि ये करेगी गैप फिलिंग, तो इसलिए ये रिकमेंडेशन मेरी रहेगी कि आप इक्कीस हज़ार चार सौ के ऊपर अगर मार्केट कल ओपन होती है चार सौ साढ़े चार सौ की रेंज में, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस का जो यहाँ पर लेवल है दोस्तों, वो मेजर स्टॉप लॉस तो आपका ये 215 के नीचे ही रहेगा, लेकिन एक शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस अगर आप लेके चलना चाहते हैं तो उस स्टॉप लॉस के लिए जो है आपको मॉर्निंग में मार्केट ओपनिंग का वेट करना होगा। मॉर्निंग में मार्केट ओपन होती है तो उसके बाद आपको डिसाइड करना होगा किस तरीके से वहाँ से आप सौ से एक सौ बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। फिर दोबारा से बताना चाहूँगा, मेजर स्टॉप लॉस जो इसमें रहेगा वो 215 के आसपास ही रहेगा, इक्कीस दो सौ पंद्रह के। लेकिन अगर मार्केट अपसाइड मूव देता है तो अच्छा खासा अपसाइड मूव यहाँ पर आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी में देखने को मिल जाएगा। बैंक निफ्टी के जो लेवल्स हैं मैं बता रहा हूँ बाईस हज़ार दो सौ के आसपास तक बैंक निफ्टी आपको वापसी मिल सकता है। तो दोस्तों देखते हैं कल क्या होता है मार्केट में, मिलते हैं फिर दोबारा से मार्केट एनालिसिस की रिपोर्ट लेके आपके पास बैंक निफ्टी की, निफ्टी की। तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.